आज मैं बेशन की लड़ू बनाने जा रहे हूं जो कि बहुत ही स्वादिश्ट होते हैं एक घर के भी पाथ समागरियों से आसानी से बन जाएंगे इसके लिए हमें चाहिए दो कप बेशन, दो कप चीनी, ये छोटी कटोरी घी, थोड़ी सी बदाम और थोड़ी सी इनाईची ये लड़ू बहुत ही स्वादिश्ट बनने वाले हैं मैंने कराही गरम कर ली है, दो से तीन मिनट तक गराही कर ली है, अब मैं इसमें हाप कटोरी घी डालूंगी घी गरम हो चुका है, अब मैं इसमें धीरे धीरे करके बेशन डालूंगी बेशन एक बार नहीं डाल सकती हैं क्योंकि इसमें गाठ बन जाएंगे बेशन बेशन को धीरे धीरे करके पूरा की पूरा बेशन डाल देना है और बेशन को धीमी आज पर चलाते हुए हमें इसे भूनना है बेशन भूनने के दोरान ही मेरे कुप्रा का पूरा घी डाल देना है जब वो पूरी अच्छी तरह से 20-25 मिनट तक हम धिमी आचो पर इसे चलाते हुए भूनेंगे जब बेशन भून जाएगा तो इसका कलर चेंज हो जाएगा जब ये अच्छी तरह से भून जाएगा तो मैं एक छोटी सी सिक्रिट बताने वाली हूँ दोस्तो जिससे बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा ये लड्डू और हलुगाई की जैसा बनेगा जैसा आपने मार्केट में देखा होगा तो इसलिए दोस्तो अब मैं आपसे 20-25 मिनट बाद मिलती हूँ तो अब बेशन अच्छी तरह से भून चुका है अब मैं वो सिक्रिट बताने जारें जिससे कि वह बिल्कुल हलुगाई की तरह दनिदार होगा ये है पानी का छिरका हो अब मैं इसे पांच मिनट तक ऐसी चलाते हुए भूनोंगी ऑफ कर दोंगी गैस ऑफ करने के बाद थोड़ी पांच मिनट तक मैं इसे चलाते रहूंगी जदी मैंने नहीं चलाया तो ये बेशन नीचे करा ही गरम है बेशन नीचे से जल जाएगा और लड़ू खराब हो जाएगा अब 5 मिनट हो चुका है अब मैं इसमें इलाइची परड डालूंगी और उसे अच्छी तरह से मिलाउंगी जिससे टेस्ट इसका खिल कर आएग थोड़ी देर इलाइची परड मिक्स करने के बाद मैं इसे दूसरे प्लेट में निकाल लोंगी और उसे रूम तमप्रेचर पर 25 से 30 मिनाट तक रखोंगी तो ठंड़ा हो जाए देशन को मैंने प्लेट में निकाल लिया है अब इसे मैं रूम टंपरेचर पर 25 से 30 मिनाट तक ठंड़ा होने के लिए छोड़ूंगी तब तक मैं इस चीनी को मिक्सी जार में डाल के इसका पाउडर बना लोंगी लड़ू के लिए मिठास बहुत ही जरूरी है अब आप देख सकते हैं कि चीनी पाउडर तयार हो चुका है मैंने इस चीनी लिया है अब इसे बेशन में डाल के लड़ू बनाने के लिए बिल्कुल तयार हो चुका है अब बेशन ठंधा हो चुका है 20 से 25 मिनट हो चुके है बेशन ठंधा हो चुका है अब मैं इसमें चीनी मेक्स करूँगी चीनी एक बार पूरी मेक्स नहीं करूँगी थोरी थोरी डाल के मेक्स करूँगी और अच्छी तरह से चीनी और बेशन अच्छी तरह से मेक्स हो जा मिलाऊंगी क्योंकि हांस से नहीं मिलाएंगे तो इसमें गाट सरा जाएगा जिससे लड्डू टेश्टी नहीं होगा लड्डू को बनाने के लिए बेशन और चीनी का मिश्रन बहुत ही अच्छा से होना चाहिए अब मिश्रन तयार हो चुका है अब मैं इसे लड्डू की सेप दे रही हूँ यह देखिए दोस्तों यह लड्डू बन के तयार हो चुका है अब मैं दूसरा लड्डू बनाने जा रही हूँ इसी तरह से मैं सारा लड्डू एक साथ बना लूँगे इसी तरह से मैं सारा लड्डू बना लूँगे और इसमें मीठास पहुत ही सही मातरा में होगा क्योंकि मैंने सही मातरा में इसमें चीनी डाला है ये खाने के बाद बहुत ही स्वाधिश्ट लगेंगे देखिए लड़ू बन के तैयार हो चुके हैं मैंने इसे बदाम से सजा दिया है जो आप देख सकते हैं आप वीडियो आपको मेरी अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दिजे और इस चैनल पर आप नए हो तो इसे सब्सक्राइब करें